बच्चा बने प्यार किया डिप्रेशन जेला फिर भी शालीन भनोट क्यों नहीं जीत पाएंगे बिग बॉस की टॉफी आखिर क्या रीजन है कि टॉफ फाइब में आने के बाद भी टॉफी से पिछड़ जाएंगे शालीन भनोट आईए बताते हैं इस वीडियो में वीडि प्रियंका चाहार चौधरी और अर्चना गौतम टॉफ फाइब में अपनी जगह बना चुके हैं इन सभी कंटेस्टेंस ने फिनाले तक पहुचने तक बहुत सारी परशानियों का सामना किया पर अगर सभी कंटेस्टेंस की जन्नी पर नज़र डाने शालीन भनोट एक मात पर फिर उन्होंने शो में टीना दर्ता संग प्यार का एंगल शूर किया हाला कि तोड़े दिनों में ही समझ में आगया कि टीना और शालीन शो में टिके रहने के लिए फेक लव एंगल बनाने की कोशिश करें शालीन की उम्रे 40 साल है लेकिन सल्मान खान के सामने हमेशा बच्चों की तरह उन्होंने एक्ट किया सल्मान खान ने जब भी उन्हें उनकी गलतियों के लिए आइन्या दिखाया तो वो बच्चा बनकर खुद को बेकसूर साबित करने लगे सल्मान खान ने कई बार शानीन को याद दिलाया कि शो जीतने के लिए फेक लव स्टोरी क्रियेट करने की कोशिश न करें हाला कि शानीन को तब तक बात नहीं समझ में आई जब तक खुद उन्होंने ठोकर नहीं खाई कुछ हफते पहले शो में एक ऐसा मोडा आया जब तीना दत्ता और शानीन भनोट ने पूरी तरह से अलग रहने का फैसला किया तीना से अपनी राहें अलग करने के बाद शानीन घर में अकेले पड़ गए शो में कोई ऐसा कंटेस्टेंट नहीं था जिससे वो अपने मन की बाद शेयर करें धीरे धीरे अकेला पन उट पर हावी हो गया और एंग्साइटी का वो शिकार हो गया पर जैसे टीना शो से आउट होई शानीन पहले जैसा अच्छा महसूस करने लगे और अब फिनाले में अपनी जगह वो बना चुके हैं फिनाले के करीब आकर भी लोग शानीन भनोट को विनर के तौर पर नहीं देख रहे हैं शालीन ने भले ही शो जीतने के लिए सारे हटकंडे अपनाये फिर भी उन में विनर की खोबिया नजर नहीं आती इसकी बड़ी वज़य ये है कि शो के दौरान शालीन अपना एक भी अच्छा दोस्त नहीं कमा पाए नहीं उन्हें सच्चाई से गेम खेलते वे देखा गया यहाँ तक शालीन घर के बड़े मुद्दों पर भी स्टैंड बहुत ही कम लेते देखे गए शो के दारान उनका पूरा फोकस बस फीक लव स्टोडी क्रेट करना ही था ऐसा लोगों को लगा यही चंद कारण है जो शालीन ट्राफिक के बेहत नजदी का कर उसे अपने साथ ले जा नहीं पाएंगे बाकि विनरल को लेकर पूरी पिक्चर तो फिनाली के दिन ही साफ हो पाएगी क्या कुछ कहना है शालीन के इस स्टोरी पर आपको वीडियो के कमेंट सेक्शन में जाकर जरूर बताएं लाइक शेर और सबस्क्राइब करना बिल्कुल न पूले झाल